एक बोल में 1 टी स्पून अद्रकलेसन का पेस्ट, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा रेड चिली पावडर, थोड़ा सा गरम मसाला, 1 टेबल स्पून कॉन फ्लोर पावडर, few drops of oil, one small size lemon juice, इन सब चीजों को अच्छे से mix कर लीजे, few drops of red food color, mix all these things well, now add these fish pieces in the mixture, अच्छे से mix कर लीजे, यह हमने फिश को सारे मसाले अच्छे से लगा दिये है, मैरिनेट कर दिया है, अब हम इसे फ्रिज में रख देंगे, ताकि जो मसाले हैं, वो फिश में अच्छे से गुश जाए, मैरिनेशन के लिए रख देंगे हम, कम से कम 2-3 घंटे at least, फिश हमारी अच्छे से मैरिनेट हो चुकी है, लेट्स फ्राइ, फिश को फ्राइ करने के लिए एक नॉन स्टिक पैन में ओईल को हीट कर लेंगे, ओईल अच्छे से गरम हो गया, अब हम इसमें फिश के पीसे साड़ कर देंगे, बिसमिल्लारमान रहेम, थोड़े थोड़ा सा स्लो कर दीजिए, अब धीरे से पीसे को एक एक करके पलठाएंगे, चलिए वापस से पीसे को टर्न करते हैं, दूसरी साइड, बहुत जेंटली बहुत देखके धीरे से पलठाएंगे, ताकि पीसे तूट ना जाएं, पलठा लिया हैं उमने पीसे को, कॉर्ण फ्लोर मैंने बहुत कम दाला है, आप चाहे तो और बहुत कर सकते, थोड़ी सी महनत के बाद, फिश हमारी अच्छे से फ्राई हो चुकी है, लेट्स दिश आउट, ये देखिए, फिश फ्राई बिल्कुल तयार है, रेड़ी तू सर्व, रेड़ी तू एट, प्लेट लेगत वारीव, ये छुदा लेगत अच्छे से फाहलोग उन्याट से शॉन्मी को श्क्रीणी के बाद, भीन के इसbareव़ग, पर लेखिए, ये धान